आज मैं बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सब्जी बना रहा हूँ मेथी और आलू की। मेथी में बहुत सारे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। इसमें कैल्शियम, विटामिन ए और सी और आयरन भी होता है। जिन लोगों को शरीर में आयरन की कमी होती है उन लोगों को हरे पत्ते वाली सब्जियाँ खानी चाहिए। सर्दी में बाजरे के आटा के और मक्के का आटा की रोटी खाएंगे तो बहुत ही फ़ायदा करेगा। बाजरे का आटा ग्लूटेन फ्री होता है, इसमें कैल्शियम, विटामिन, फाइबर और प्रोटीन भी पाया जाता है। बहुत ही हेल्दी रोटी होती है, आप ज़रूर ट्राई करें।
नमस्कार, Vaishnavi Easy Cooking में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए अच्छी सी रेसिपी लाई हूँ, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ, प्लीज़ यदि हमारी वीडियो आप सबको ज़रा से भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हमारी नई नई रेसिपी के नोटिफिकेशंस आप सबको मिलते रहें।
methi ki sabji banane ke liye methi के पत्ते को अच्छे तरीके से धोकर एक घंटा पहले रख देंगे, सारा पानी निकल जाए और साफ़ कर लें अच्छे तरीके से। दो तीन बार पानी से धोएं, बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। और पत्ते इस तरीके से निकाल लें, जो बड़े-बड़े डंडे हैं इसे फेंक देंगे। तो मैं पहले ही धोकर बारीक काट ली हूँ, जितना हो सके उतना बारीक काट लें। और जो इसके ऐसे डंठल हैं ये सब मैं हटा दी हूँ। और चार पांच आलू ले ली हूँ, एक बहुत छोटी है, पांच आलू मीडियम साइज़ के अच्छे तरीके से धोकर छीलकर और इसके टुकड़े में बड़े-बड़े काटूंगी। मेथी में या पालक में बनाएं तो टुकड़े बड़े काटें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो मैं काट कर तैयार कर ले रही हूँ। अब बनाएंगे। बहुत लोगों को तेल घी से परहेज रहता है, तो methi ki sabji में तेल घी नहीं डालेंगे तब भी अच्छा लगेगा। मैं सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ और दो छोटा चम्मच ली हूँ और एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और सात आठ लहसुन के कलियाँ छोटा टुकड़ा करके डाली हूँ। थोड़ा पकने देंगे और एक पिंच हींग डाल देंगे और आलू को भी डाल देंगे। हींग जलने ना पाए तभी टेस्ट अच्छा लगेगा। आलू को पाँच मिनट तक भूनेंगे धीमी आंच पर। इस पे एक कोटिंग बन जानी चाहिए, अच्छे तरीके से पक जाएगी, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और तेल थोड़ा डालें, साथ में नमक डाल देंगे, मिला लेंगे अच्छे तरीके से। दो तीन हरी मिर्च मैं काट ली हूँ। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, नमक और मिर्च जितना पसंद करते हो उतना डालें। अच्छे तरीके से इसे मिलाकर फिर कवर करके छोड़ देंगे चार पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे। फिर खोल के देख लेंगे पाँच मिनट के बाद, फिर से मिला लेंगे। अभी अच्छे तरीके से पकी नहीं है, एक बार और कवर करेंगे दो मिनट के लिए।
दो मिनट बाद चेक कर ले रही हूँ। फिफ्टी परसेंट पकना चाहिए, उसके बाद मेथी के साथ पक जाएगी आलू। अब हल्का कलर भी चेंज हो चुका है, ये देखें थोड़ा थोड़ा कच्चा रह गया है अभी। अब हम मेथी डाल देंगे। कोई भी पत्ते वाली सब्जियां होती हैं सर्दी में बहुत अच्छी मिलती हैं और बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। इसे चार पाँच मिनट के लिए कवर करके छोड़ देंगे, फिर मिला लेंगे। थोड़ा कम हो जाती है गल के। मेथी में अधिक मात्रा में कैल्शियम, विटामिन ए और सी पाया जाता है। आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है। जिन लोगों को शरीर में आयरन की कमी हो उनको पत्तेदार सब्जियां खानी चाहिए। सर्दियों में तो ज़रूर खाएं, बहुत अच्छी सब्ज़ी मिलती है सर्दी में पत्ते वाली। मिला ली हूँ अच्छे तरीके से, कवर करके छोड़ देंगे ताकि जो आलू थोड़ा बहुत कच्ची है वो भी पक जाए और मेथी भी पक चुकी है। एक बार और मिलाएंगे। ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं हरी सब्जियों में, सिर्फ नमक और हरी मिर्च डाल दें, इतना काफ़ी है। जीरा का तड़का लगा दें, थोड़ी हींग डाल दें बस, और कोई मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आलू चेक कर ले रही हूँ, बिल्कुल अच्छे तरीके से आलू गल चुकी है। मेरी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है, हेल्दी और टेस्टी। सर्दियों में कोई भी पत्तेदार सब्जियां हों जैसे पालक, मेथी और मूली के पत्ते, सरसों का साग, चना के हरे पत्ते जो आते हैं साग, कोई भी साग बनाकर खा सकते हैं। और इसके साथ बाजरे का आटा की रोटी हो या मक्के का आटा की रोटी हो, सर्दियों में शरीर को गर्म रखने के लिए खा सकते हैं। अगर आप बाजरे के आटे के रोटी बनाना चाहते हो तो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। इस तरीके से बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। बाजरे के आटा ग्लूटेन फ्री होता है, इसमें कैल्शियम भी अधिक मात्रा में होता है। और हम आई बटन पर लिंक दे दिए हैं, इस तरीके से बाजरे का आटा की रोटी बना सकते हैं। इसमें विटामिन बी, फाइबर और प्रोटीन होता है, आयरन भी अधिक मात्रा में होता है और आप सेहतमंद रहेंगे। ज़रूर ट्राई करें एक बार।